अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बैल आईकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस वीडियो के बारे में आफडेट जानें सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिये चलेंगे आपकी फेपरिट वीडियो की तरफ माइक नमबर एक से सवाल करिए बहुत अच्छा सवाल मालिक एक तो सारे इनसानों के लिए अदल भी एक होता है बहुत अच्छा सवाल बहुत एम सवाल बाइका सवाल है कि ये किदर का मुसल्मानों को माफ करता है हिंदू को नहीं माफ करता है मैंने अपसे कहा के जो निसका नाम का, मुसलमनें Isका नाम मुम्मद अब्ढल्लाजाक्र थची रहे तो वह खाफी नहीं जनत में जाने के लिए मुसलिम का मतलब वो इनसान जो अमन हासिल करता है अपनी खौईष, अपनी मर्जी से, खुदा के हखामात पे अमल करने के बाद अग्यों जो एनसान अपने मालिक के एकामात पे अमल करता है वो सच्चा इनसाने वो नाम का क्या है उसका कोई लिना देना ने यहां मैं कही रहा हूं कि जो एनसान अलला के इलावा किसी के साथ शिर्क कर रहा था आज शिर्कन ना छोड़ दिया आज उसके गुना माफोंगे चाहे कोई भी हो आप भी आप भी अगर कहते कि मैं शिर्कन ना छोड़ दूँगा अल्ला के इलावा किसी और की अबादत नहीं करूँगा जो हिंदू मदभ के किताब में लिखा है और मैं मानूँगा आखरी पैगंबर मुहम्मद सल्लाव सल्म में चाहे आप इसाई है चाहे आप हिंदू है चाहे आप यहुदी है आज आप अगर अपने मालिक का कहना मानेंगे तो आपका मालिक आपको माफ करेंगा लेकिन अगर आप कहेंगे मेरा मालिक एक लेकिन मालिक का कहना नहीं मानेंगे तो मालिक कैसा माफ करेंगा मिसल के तोर पे एक examination होता है teacher सारे तालिब इल्म के लिए बराबर है teacher एक साल के लिए सारे तालिब इल्म सारे students को सिखाता है बराबर लेकिन examination में जो teacher पूरे साल बर सिखाता है जो तालिब इल्म वो teacher के सिखाय और मुताबिक examination paper में लिखता है वो पास हो जाएंगा जो तालिब इल्म टीचर जो सिकाता है उसके खिलाफ काम करता है तो टीचर क्या उसको पास करेंगा चाहे वो हिंदू, मुस्लिम हो, ईसाई हो जो टीचर सिकाता है उसके उपर वो तालिब इल्म उसके मताबिक इंत्यान देता है वो पास होगा, आपका मालिक हमारा मालिक एक है सारी किताबों में लिखा है हिंदु मजब की किताब में, यहुद मजब की किताब में, इसाय मजब की किताब में इसलाम मजब की किताब में सिख मजब की किताब में, के मालिक एक है, मालिक के इलावा किसी की अबादत नहीं करना चाहिए खुदा के इलावा किसी की अबादत नहीं करना चाहिए कल मैंने फरमाया था कि उस खुदा की कोई प्रतिमा नहीं कोई अक्स नहीं कोई फोटोग्राफ नहीं कोई पिच्छर नहीं कोई बुत नहीं कोई मुर्ती ने फिर अगर आप मुर्ती देंगे तो आप मालिक का कहना नहीं मान रहे तो अगर आप मालिक का कहना मानेंगे आपका नाम कुछ भी हो मोहन हो कुछ भी हो शंकर हो या अब्दुल्ला हो अगर आप मालिक का कहना मानेंगे तो आप सच मुछ उस मालिक के बंदे ह अगर आप मालिक का कहना मानेंगे तो आपके गुना माफ हो जाएंगे तो ये अर्बी में कह रहा हूँ कि मुस्लिम तो लोग को ये लफ से नफरत है अगर नफरत है तो मैं मुस्लिम लफ को नकालता हूँ मैं ये कहता हूँ जो भी इनसान अपने मालिक का कहना मानता है उसे अर्बी में कहते है मुस्लिम लेकिन आपको मुस्लिम शब्से नफरत है मुस्लिम शब्स को निकाल दो मैं ये कहूँगा जो खुदा के एकामात पे अमल करता है खुदा के कलमात पे अमल करता है ये मानता है के खुदा एक है उसके इलावा किसी की पूझा नहीं करना चाहिए वो इनसान के गुना वो मालिक माफ करेंगा आप अगर मानेंगे खुदा एक है आप मानते है खुदा एक है आप मानते है खुदा के इलावा किसी और को पूझना नहीं चाहिए मानते हैं हाँ के ने मानते हैं आप मानते हैं बुद्परस्ती गलत है आप मानते हैं कि मुर्ती पूजा गलत है आप मानते हैं कि आखरी पेगंबर मुम्मस अल्लाव सलम है नहीं मानते जैसे सीफ संतर को पेगंबर बोलते है जैसे साही बाबा को यह समझे पैगमर हो गए यह हर फरीष्टे ऐसे ऐसे आते गए आपने मेरी पंद्रा तारीकी तक्रीर सुनी मैंने नहीं सुना मेरी मुहम्मद सुल्लाव सल्म का जिकर मुक्तलिब मजभी किताबों में आप कसेट लीजिए उस आखरी पैगमर का नामे मुहम्मद सुल्लाव सल्म आप हिंदू मजभी किताब में लिखा है भविशे पुराना पर्व थ्री खंड थ्री अदे थ्री श्लोका पांच से आठ में लिखा है भविशे वानी मुहम्मद सुल्लाव सल्म की आप पढ़ेंगे भविश पुराना पर्वत्री, खंड थ्री, अद्य थ्री, श्लोका 10-27 में मुम्मद अल्हा सल्म का जिकर है आप कुंटब सुकता पढ़िए अथरवावेद में लिखा है किताब नमबर 20, हिम नमबर 127, श्लोका नमबर 1-14 में लिखा है मुम्मद अल्हा सल्म के बारे में आप पढ़िए अथरवावेद किताब नमबर 20, अद्या नमबर 21, श्लोका नमबर 6 और साथ में मुम्मद अल्हा सल्म का जिकर है मحمد صلی اللہ علیہ وسلم का जिकर साम वेद में आहमद जैसा साम वेद उत्तर चिक मंत्रा नमर 1500 लिखा है यजवेद में अध्या नमर 31 श्लोका नमर 18 में आप पढ़ेंगे रिख वेद किताब नमर 8 अध्या नमर 6 वर्स नमर 10 में आप अगर पढ़ेंगे अथरवावेद किताब नमर 8 अध्या नमर 5 श्लोका नमर 16 में मحمد صلی اللہ علیہ وسلم के बाले में अहमद लिखा है अथरवावेद किताब नमर 20 हिम नमर 126 वर्स नमर 14 में कई जगा लिखा है नाराशन्सा मतलब वो आदमी जो प्रशन्सा के लाइक है इसका अरबी में तर्जूमा होता है मौमध मौमध صلی اللہ علیہ وسلم का नाम से जिकर है हिंदू मजब की कही किताब में रिघवेद किताब नमर 1 हिम नमर 13 वर्स नमर 3 रिग वेज किताब नमब नमब वन, हम नमब एटीन, वर्स नमब नाइन, रिग वेज, बुक नमब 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 वन, हम नमब वर्स नमब चार्थ, रिग वेज, बुक नमब नमब तू, हम नमब तू, हम नमब तू, वर्स नमब तू, रिग वेज, बुक नमब तू, हम मैं सिर्फ हवाले दे सकता हूँ आपके किताबों में से सिर्फ घंटों तक जिसमें लिखा है मम्मस अल्लाव सलम् आखरी पैकंबर है आज जो इसलाम कबूल कर रहे है उनको ये समझाओ कि इसलाम धर्म क्या है उनको वो समझ में मेरे भी समझ में नहीं आ रहा थे इसलाम पूलते है किसको आपने कहा कि जो लोग इसलाम कबूल कर रहे हैं उन्हें समझाओ इसलाम धर्म क्या है आप नहीं समझे वो लोग समझे इसले तो इसलाम कबूल करे है आप भी समझेंगे तो आप भी कबूल करेंगे ये दस रोजा कॉन्फिंड जो था हमारा मकसद था बताने के लिए सारे इनसानों को इसलाम क्या है ये मीडिया जो इसलाम को पेश कर रही है ये तोड मुडोर के पेश कर रही हमारा मकसद ही था बताने के लिए सारे इंसानों को इसलाम क्या है अगर आप इसलाम को नहीं अब तक जाने तो बेशक कबूल मत करो जब भी पहचान लेंगे इसलाम को तो इंशालला आप भी शादत देंगे मेरी दौाए अल्ला सुबानाओ टाला से उस मालक से कि आपको इदायत दे कि आप यह मानें कि अल्ला एक है अल्ला के इलावा कोई माबूद नहीं और मम्मझ स्थाला ओसल्म आखरी पैगंबर है मैं कहूंगा वालेंटियस से कि आपको बेरी डीवीडी दे मम्मझ स्थाल्ला स्ल्म का जिकर मुक्तलिब मजभी किताबों में उसमें सारे हवाले है और एक हुसूसन दक्रीर है मम्मा स्लिब्स का जिकर हिंदू मजभी किताब में सिर्फ हिंदू मजभ में आप उसको देखो और इंशालला आप इस बात को तस्लीम करेंगे आज नहीं तो कल क्या लाइक है उसके इलावा कोई माबूद नहीं और मुम्मा स्लिब्स आखिरी पेगंबर है हुब दान स्थिक्ष्टि माएक नमबर तीन मैं कोई खातों हूँ को सवाल करें माएक नमबर तीन से यहाँ पे पाच बेहने है जिनको शहादा लेना है अगर आप पाचो का साथ में करा दें मैं जो नहीं चाहता हूँ वो अल्ला ताहला कर रहा है मुझे किसी ने कहा कल क्या शहादा इतने हो रहे क्यों ने आप एलान करो कि एक साथ में दो तो वक्त बचेंगा और लोग आएंगे मैंने कहा मैं पॉब्लिक में नहीं कहना चाहता हूँ लेकिन माशालला लोग को पता है का वक्त कम है तो पाचो बहने साथ में मैं के नजिक आगे मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूँ पाचो बहनों से क्या कोई भी आप पे जबर दस्ती कर रहा इसलाम कबूल करने के लिए कोई आप पे दबाओ डाल रहा है इसलाम कबूल करने के लिए आप मानते हैं के खुदा एक है और अल्ला के लावा कोई माबूद नहीं आप मानते हैं के महम्मद ﷺ अखरी पेगंबर है मैं सर्फ ये पुछना चाहता हूँ क्या बारी बारी एक भेन अपना नाम कहे अभी आपका नाम कहे और कौन से मज़भ से तालुक रखते उसके बाद मैं साथ में कलमा पढ़ाओंगा आपको मेरा नाम कुसुन पाटिल है मैं इसलाम कबूल करना चाहती है दूसरी भेन अपना नाम फर्मा सकती है मेरा नाम है निर्मला शेलेंद्र गाइकवार मगर मेरे शोयर भी उदर आए कलमा पढ़ने के लिए तो शोयर भी आ सकते है जो भी भाय अभी वक्त कम है जो भी भाय और भेन इसलाम कबूल करना चाहते वो माइक नमबर वन टू और त्री पे साथ में आ सकते कीन चार पांच वक्त कम है